परिचय। छात्रों, क्या तुम जानते हो कि बहुपद क्या होता है? सर, बहुपद एक ऐसा व्यंजक होता है जिसमें दो से ज़्यादा बीजीय पद होते हैं। और क्या तुम बता सकते हो कि यह किस प्रकार का बहुपद है? सर, क्या यह द्विघात बहुपद है? सही, यह द्विघात बहुपद है। जब हम इस बहुपद को शून्य के बराबर करते हैं तो हमें द्विघात समीकरण प्राप्त होता है। आज हम द्विघात समीकरण के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। द्विघात समीकरण को समझना, गुणनखंडों द्वारा द्विघात समीकरण को हल करना, द्विघात समीकरण का पूर्ण वर्ग बनाकर हल करना, मूलों की प्रकृति समझाना। द्विघात समीकरण। द्विघात समीकरण का एक उदाहरण इस प्रकार है। यह इसे द्विघात यानी क्वाड्रेटिक बनाता है। क्वाड्रेटिक नाम क्वेड से आया है, जिसका अर्थ वर्ग होता है, क्योंकि चर वर्ग हो जाता है, जैसे x वर्ग। इसे घात दो का समीकरण भी कहते हैं, क्योंकि x पर दो लगा होता है। द्विघात समीकरण का मानक रूप इस प्रकार है। Ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य। यहाँ अक्षर a, b और c गुणांक हैं। इनका मान कुछ भी हो सकता है, केवल a शून्य नहीं हो सकता। अक्षर x एक चर या अज्ञात है। द्विघात समीकरण का उदाहरण।
हम जांच करेंगे कि दिया गया समीकरण द्विघात समीकरण है या नहीं। हल। यहाँ LHS बराबर x तीन एक्स जमा चार बराबर तीन एक्स का वर्ग जमा चार एक्स के। अतः x गुणा तीन एक्स जमा चार बराबर x वर्ग जमा एक को पुनः इस प्रकार लिखा जा सकता है। इसलिए हमें दो एक्स का वर्ग जमा चार एक्स घटा पाँच बराबर शून्य प्राप्त होता है। तीन एक्स का वर्ग जमा चार एक्स बराबर एक्स वर्ग जमा पाँच। ये ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी बराबर शून्य के रूप में है। अतः दिया गया समीकरण द्विघात समीकरण है। द्विघात समीकरणों के मूल। एक वास्तविक संख्या अल्फा को द्विघात समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य का मूल कहते हैं, जहां a शून्य नहीं है। हम ये भी कह सकते हैं कि x बराबर अल्फा द्विघात समीकरण का हल है। यह यहाँ ये समीकरण को संतुष्ट करता है। द्विघात बहुपद ax वर्ग जमा bx जमा c के शून्यक और द्विघात समीकरण ax का वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य के मूल समान होते हैं। गुणनखंडों द्वारा द्विघात समीकरण का हल। एक समीकरण x वर्ग घटा 9x जमा 20 बराबर शून्य लीजिए। हल। चरण एक। पहले द्विघात समीकरण x वर्ग घटा 9x जमा 20 बराबर शून्य का गुणनखंडन कीजिए। चरण दो। दो ऐसी संख्याएं प्राप्त कीजिए जिनका योग 9 हो और जिनका गुणनफल 20 हो। ये संख्याएं चार और पांच हैं।
X घटा चार, x घटा पाँच बराबर शून्य। चरण तीन। अब x का ऐसा मान प्राप्त कीजिए कि इन कोष्ठकों का गुणनफल शून्य हो। इसका अर्थ है कि या तो x घटा चार बराबर शून्य या x घटा पाँच बराबर शून्य होगा। अतः x बराबर चार या x बराबर पाँच है। आप इन उत्तरों की जांच समीकरण में चार और पाँच को रख के कर सकते हैं। X का वर्ग घटा नौ एक्स जमा बीस। मान चार रखने पर हमें ये प्राप्त होता है। चार का वर्ग घटा नौ गुणा चार जमा बीस बराबर सोलह घटा छत्तीस जमा बीस बराबर शून्य। मान पाँच रखने पर हमें यह प्राप्त होता है। पाँच का वर्ग घटा नौ गुणा पाँच जमा बीस बराबर पच्चीस घटा पैंतालीस जमा बीस बराबर शून्य। इन तीन आसान चरणों को याद रखिए और आप द्विघात समीकरण को हल करने में सक्षम हो जाएंगे। उदाहरण, मान लीजिए कि हम x वर्ग घटा पाँच एक्स जमा छः बराबर शून्य को हल करना चाहते हैं। हम द्विघात का गुणनखंड करने के लिए दो ऐसी संख्याओं को प्राप्त करेंगे जिनका योग घटा पाँच हो और जिनका गुणनफल छह हो। अब घटा तीन गुणे घटा दो बराबर छह और घटा तीन जमा घटा दो बराबर घटा पाँच प्राप्त होता है। अतः ये दो संख्याएं घटा तीन और घटा दो हैं। हम इन दो संख्याओं घटा तीन एक्स घटा दो एक्स का प्रयोग घटा पाँच एक्स को लिखने के लिए करते हैं और गुणनखंड करते हैं। अतः गणना करने पर हमें x घटा तीन बराबर शून्य या x घटा दो बराबर शून्य प्राप्त होगा। इस प्रकार x बराबर तीन या x बराबर दो ये दो हल हैं।
उदाहरण, अब मान लीजिए कि हम x का वर्ग घटा तीन एक्स घटा दो बराबर शून्य को हल करना चाहते हैं। हम ऐसी दो संख्याओं को प्राप्त करेंगे जिनका योग घटा तीन और जिनका गुणनफल घटा दो हो। आप चाहें जितनी भी कोशिश कर लें, आपको ऐसी दो संख्याएँ नहीं मिलेंगी। अतः इस समीकरण का गुणनखंड नहीं होगा। इसके लिए हमें एक अलग तरीके की ज़रूरत होगी। उसे हम अगली स्क्रीन में सीखेंगे। द्विघात समीकरण का पूर्ण वर्ग बनाकर हल। यदि समीकरण का गुणनखंड नहीं होता है तो इस विधि से द्विघात समीकरण को हल करते हैं। किसी बीजीय व्यंजक को एक वर्ग जमा एक अन्य पद के रूप में लिखना सुविधाजनक होता है। दूसरा पद x के गुणांक को दो से विभाजित करके वर्ग बनाकर प्राप्त करते हैं। किसी भी द्विघात समीकरण को इस विधि से हल करने के लिए पुनर्व्यवस्थित कर सकते हैं। इस उदाहरण को देखें। मान लें हम x वर्ग जमा 6x को हल करना चाहते हैं। X वर्ग जमा 6x को एक वर्ग जमा एक और पद के रूप में फिर से लिखें। X का गुणांक 6 है। 6 को 2 से विभाजित करते हैं और इसका वर्ग करने से 9 प्राप्त होता है। X वर्ग जमा 6x बराबर x वर्ग जमा 6x जमा 9 घटा 9 बराबर x जमा तीन का वर्ग घटा 9। उदाहरण दो एक्स का वर्ग जमा बीस एक्स जमा तीन बराबर शून्य को हल कीजिए। X वर्ग को प्राप्त करने के लिए दो एक्स वर्ग जमा बीस एक्स जमा तीन बराबर शून्य को पुनः लिखिए। ये इस प्रकार होगा। यहाँ x का गुणांक 10 है। 10 को 2 से विभाजित कीजिए और 25 प्राप्त करने के लिए इसका वर्ग कीजिए। ये इस प्रकार होगा।
हम जानते हैं कि 2x वर्ग जमा 20x जमा तीन को पुनः लिखा जा सकता है। इसलिए हम समीकरण को निम्न रूप में पुनः लिख सकते हैं। दोनों पक्षों को दो से विभाजित करने पर हमें तेईस दशमलव पाँच प्राप्त होता है। दोनों पक्षों का वर्गमूल लेने पर हमें x बराबर घटा शून्य दशमलव एक पाँच दो या x बराबर घटा नौ दशमलव आठ पाँच प्राप्त होगा। मूलों का चरित्र। समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य का मूल निम्न दिया गया है। यहाँ b वर्ग घटा चार ए सी निश्चित करता है कि द्विघात समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य के मूल वास्तविक हैं या नहीं। B वर्ग घटा चार ए सी को द्विघात समीकरण का विविक्तिकर कहते हैं। यदि b वर्ग घटा चार ए सी बड़ा है शून्य से तो द्विघात समीकरण के दो भिन्न वास्तविक मूल होते हैं। यदि b वर्ग घटा चार ए सी बराबर शून्य हो तो द्विघात समीकरण के दो बराबर वास्तविक मूल होते हैं। यदि b वर्ग घटा चार ए सी छोटा है शून्य से तो द्विघात समीकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं होता है। उदाहरण, मान लीजिए कि हम x वर्ग घटा तीन एक्स घटा दो बराबर शून्य को हल करना चाहते हैं। मानक रूप ax का वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य से इसकी तुलना करने पर हम a बराबर एक, b बराबर घटा तीन और c बराबर घटा दो प्राप्त करते हैं। आइए इन मानों को सूत्र में रखकर और गणना करने पर हमें तीन जमा या घटा वर्गमूल सत्रह बटे दो प्राप्त होता है। ये हल सही है।
क्या आप जानते हैं? बहुत से लोग मानते हैं कि बेबीलोनिया निवासियों ने सर्वप्रथम द्विघात समीकरण को हल किया था। वास्तव में ब्रह्मगुप्त पाँच सौ अट्ठानवे से छह सौ पैंसठ ईस्वी तक ने ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स बराबर सी के रूप के द्विघात समीकरण को हल करने के लिए व्यापक सूत्र दिया था। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। X चर वाला एक द्विघात समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य के रूप का होता है, जहाँ a, b, c वास्तविक संख्याएँ और a शून्य के बराबर नहीं है। किसी वास्तविक संख्या अल्फ़ा को द्विघात समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य का मूल कहते हैं। यदि a अल्फ़ा वर्ग जमा b अल्फ़ा जमा c बराबर शून्य हो। द्विघात बहुपद ax वर्ग जमा bx जमा c का शून्यक और द्विघात समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य का मूल समान होता है। यदि हम ax वर्ग जमा bx जमा c a शून्य के बराबर नहीं है, इसका दो रैखिक गुणनखंडों में गुणन खंडन कर सकें तो प्रत्येक गुणनखंड की शून्य से समतुल्यता स्थापित करके द्विघात समीकरण ax का वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य प्राप्त किया जा सकता है। किसी द्विघात समीकरण को पूर्ण वर्ग बनाकर भी हल कर सकते हैं।
द्विघात सूत्र। द्विघात समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य के मूल निम्न प्रकार के होते हैं। किसी द्विघात समीकरण ax का वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य में होता है। यदि b वर्ग घटा चार ए सी शून्य से बड़ा है तो द्विघात समीकरण के दो भिन्न वास्तविक मूल होते हैं। यदि b वर्ग घटा चार ए सी बराबर शून्य है तो द्विघात समीकरण के दो बराबर यानी संपाती वास्तविक मूल होते हैं। यदि b वर्ग घटा चार ए सी छोटा है शून्य से तो द्विघात समीकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं होता है।